आरजेडी के नेता और पूर्व बाहुबली विधायक munna shukla और मंटू तिवारी ने आज पटना के एमपी एमएलए कोर्ट में सरेंडर कर दिया है। दरअसल 26 साल पुराने मामले में, जिसमें Brij Behari हत्याकांड में ये आरोपी थे और इस मामले में सुप्रीम कोर्ट ने जो फैसला सुनाया था उसके मुताबिक इस कांड के चार अन्य आरोपियों को जहां बरी कर दिया था, वहीं munna shukla और मंटू तिवारी को दोषी मानते हुए इन्हें आजीवन कारावास की सज़ा सुनाई थी। और कोर्ट ने 1 अक्टूबर को दिए अपने फैसले में कहा था कि 16 अक्टूबर तक इन्हें निचली अदालत में यानी कि एमपी एमएलए कोर्ट में इन्हें सरेंडर करना होगा और इसके बाद आज दोनों नेताओं ने सरेंडर कर दिया है। आपको बता दें कि munna shukla पहले जेडीयू में थे, उनकी पत्नी भी जेडीयू में थी और लालगंज से munna shukla भी वहाँ पूर्व में विधायक रह चुके थे। बाद में दो बार उनकी पत्नी वहाँ से विधायक रही थी। वहीं मंटू तिवारी पूर्व विधायक देवेंद्र दुबे के भाई हैं और ये जो पूरी घटनाक्रम है ये 26 साल पुरानी है। 13 जून उन्नीस सौ अंठानवे को पटना के आईजीएमएस परिसर में पूर्व मंत्री Brij Behari Prasad की न्यायिक हिरासत में रहते हुए हत्या कर दी गई थी। न्यायिक हिरासत में ये पटना के एम्स आईजीएमएस में भर्ती थे और जहां पर एक कार पे सवार होकर munna shukla, सूरजभान सिंह, राजन तिवारी, श्री प्रकाश शुक्ला, मंटू तिवारी के बारे में कहा गया था कि ये लोग आए थे और उन्हें गोलियों से भून दिया था। हालांकि इस मामले में श्री प्रकाश शुक्ला भी आरोपी थे, लेकिन बाद में यूपी पुलिस ने इनकाउंटर में श्री प्रकाश शुक्ला को मार गिराया था, जबकि एक अन्य आरोपी की इसमें मौत हो गई थी। टोटल छः आरोपी थे जिन्हें पटना के सिविल कोर्ट में इनके खिलाफ जो सुनवाई चली थी उसके बाद इनको आजीवन कारावास की सज़ा सुनाई थी, लेकिन बाद में यह मामला हाई कोर्ट में जाकर हाई कोर्ट ने इस मामले में सूरजभान सिंह, munna shukla, राजन तिवारी सहित अन्य आरोपियों को इसमें बरी कर दिया था और जिसके बाद ही यह मामला सुप्रीम कोर्ट पहुंचा था। दरअसल Brij Behari Prasad की पत्नी जो मोतिहारी से सांसद रही थी रमा देवी, वो इस फैसले से नाराज़ थी। हाई कोर्ट के फैसले के बाद वो सुप्रीम कोर्ट गई थी, बाद में सरकार भी सुप्रीम कोर्ट में वो गई थी। हालांकि मामले की जांच पहले पटना पुलिस ने की थी, बाद में इसकी जांच सीबीआई को दे दी थी, लेकिन दोनों के जो जांच थे उसमें जो आरोपी थे उसमें कमोबेश वही थे। शशि राय का नाम इसमें बाद में जोड़ा गया था, जिसे बाद में सीबीआई ने गिरफ्तार भी किया था। तो इस पूरे मामले में जो सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई हुई थी उसमें सुप्रीम कोर्ट ने यह फैसला सुनाया है कि इसमें munna shukla और मंटू तिवारी, दरअसल Brij Behari Prasad की हत्या जो की गई थी वो देवेंद्र प्रसाद की हत्या का बदला लिया गया था। देवेंद्र प्रसाद की हत्या मोतिहारी में की गई थी और जिसमें सिर्फ Brij Behari Prasad का नाम आया था कि Brij Behari Prasad ने ही पूरी हत्याकांड की साजिश रची थी। देवेंद्र दुबे बाहुबली थे, गोविंदगंज के वो पूर्व विधायक भी थे और गोविंदगंज इलाके में उनका अच्छा खासा प्रभुत्व था। और उसी के बाद जब पूरी साजिश रची तो इस सिंडिकेट ने Brij Behari Prasad की हत्या की और इसके बाद जो नाम आया था उसके बाद आपको बता दें कि Brij Behari देवेंद्र दुबे की हत्या के बाद वहाँ चुनाव हुआ था और बाद में गोविंदगंज से ही पहली बार राजन तिवारी वहाँ से विधायक भी चुने गए थे। और 2005 में जब नीतीश कुमार की सरकार बनी थी उसमें राजन तिवारी भी विधायक चुने गए थे, munna shukla भी बने गए थे, रमा सिंह भी थे और तमाम जो ये निर्दलीय विधायक थे, इन लोगों ने सरकार को अपना समर्थन भी दिया था और बाद में munna shukla शामिल हो गए थे जेडीयू में और जेडीयू में ही रहे और जेडीयू में बाद में जेडीयू से ही उनकी पत्नी भी चुनाव लड़ती, लड़ी और वहाँ से जीती थी। लेकिन इस लोकसभा चुनाव के पहले munna shukla की राजनीतिक महत्वाकांक्षा बढ़ी थी और वो खुद से चाहते थे कि वैशाली किसी जेडीयू के खेमे में रहे और एनडीए से उन्हें टिकट मिले, लेकिन ऐसा नहीं हुआ, जिसके बाद वो आरजेडी खेमे में गए थे और रातों रात वो आरजेडी में शामिल हुए और बाद में आरजेडी से लालू प्रसाद यादव ने उन्हें टिकट दिया था और वैशाली से वो आरजेडी के उम्मीदवार के रूप में चुनाव लड़े थे। देखिए, आज जब उनकी दबंगई का अंदाज़ा इसी से लगा सकते हैं कि आज जब munna shukla अपने घर में थे, आत्मसमर्पण के पहले एक बैठक की थी और बैठक में उन्होंने अपने कार्यकर्ताओं को कहा कि munna shukla को फ़र्क नहीं पड़ता है कि वो जेल के अंदर रहे या जेल के बाहर रहे, आने वाले दिनों में उनकी सरकार बनेगी और जब सरकार बनेगी तो जेल में नहीं अपने बंगले में रहेंगे। यही नहीं, जब वो मुजफ्फरपुर से पटना के लिए रवाना हुए थे तो उनके काफिले में सौ से ज़्यादा गाड़ियां थी और जिसके बाद वो हालांकि यहां पटना सिविल कोर्ट के पास बैरिकेडिंग की गई थी और पुलिस ने सिर्फ munna shukla और उनके वकीलों को ही जाने के अंदर जाने की इजाज़त दी थी, जिसके बाद ये कोर्ट में पेश हुए थे और जहां से उन्हें जुडिशियल कस्टडी में उन्हें भेज दिया गया है। पटना के बेऊर जेल में अगला ठिकाना होगा munna shukla का और मंटू तिवारी का। लेकिन कहीं ना कहीं इसके कई राजनीतिक मायने निकाले जा रहे हैं, क्योंकि munna shukla को जब से यह फैसला सुनाया गया था उनके खिलाफ, तब से वो लगातार फेसबुक के माध्यम से, अन्य माध्यमों से वो सरकार पे करारा कर रहे थे कि उनके खिलाफ राजनीतिक साजिश रची गई है। और निश्चित तौर पर आने वाले दिनों में जो विधानसभा अगले साल होना है, उससे पहले अगर munna shukla की रिहाई नहीं होती तो इसका असर भी आरजेडी में देखने को मिलना, मिल सकता है। हालांकि munna shukla कह रहे हैं कि उनके साथ ज्यादती हुई है और रिवीजन पिटीशन वो फाइल करेंगे और जल्द ही इस मामले में कोर्ट की शरण में वो जाएंगे। अब देखना है कि munna shukla इस मामले में रिवीजन पिटीशन फाइल करते हैं तो कोर्ट का क्या रुख होता है और क्या सुप्रीम कोर्ट उन्हें राहत, सुप्रीम कोर्ट से उन्हें राहत मिल सकती है या नहीं मिल सकती है। सहयोगी नीरज त्रिपाठी और कैमरामैन सन्नी के साथ अमिताभ ओझा, पटना News24।